नमस्कार, आपका स्वागत है। चंद्रगुप्त मौर्य को चक्रवर्ती सम्राट बनाने वाले आचार्य चाणक्य की नीतियों ने भारत के इतिहास को बदल कर रखने में एक अहम भूमिका निभाई है। अर्थशास्त्र और राजनीति के महान ज्ञाता रहे आचार्य चाणक्य के सिद्धांतों को आधुनिक युग में भी स्वीकार किया गया है। दुनिया की सबसे बड़ी ताकत पुरुष का विवेक और महिला की सुंदरता होती है। आचार्य चाणक्य की ये बातें आज के युग में काफी हद तक सही साबित होती है। महान पंडित आचार्य चाणक्य ने chanakya niti में अपने जीवन के अनुभवों को और शास्त्रों का अभ्यास करके हम सभी के लिए chanakya niti की रचना की है। आचार्य चाणक्य की बातों पर ध्यान दिया जाए तो व्यक्ति जीवन में हमेशा ही उन्नति की राह पर चलता रहता है। आज हम आपको बताने वाले हैं ऐसी वह कौन सी बातें हैं जो कभी किसी को बतानी नहीं चाहिए। आचार्य चाणक्य ने इन बातों को हमेशा ही गुप्त रखने के लिए कहा है, तो आइए जान लेते हैं। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूले। पहली बात, अपना दुख किसी को ना बताएँ। दोस्तों, आमतौर पर बहुत से लोग अपनी छोटी-छोटी परेशानियों को हर किसी को बताया करते हैं। chanakya niti के अनुसार ऐसा करना सही नहीं। अपने दुख, तकलीफें और दर्द दूसरों को बताकर हम अपना बहुत बड़ा नुकसान करते हैं। दूसरे लोगों के पास इतना समय नहीं होता है कि वह आपके दुख दर्द को समझे। अधिकतर लोग आपके सामने आपको सांत्वना तो देंगे, पर आपके जाने के बाद आपका मजाक बनाने लग जाएंगे। अपने दुख और तकलीफों को सिर्फ उन्हीं लोगों को बताएं जो आपके बहुत करीबी होते हैं, पर ऐसा भी करना अनुचित है। माननीय और हिम्मत वाले लोग कभी अपने दुखों का बखान दूसरों के सामने नहीं करते। वे स्वयं उन पर हल निकालने का प्रयास करते हैं। दूसरों से सलाह लेकर, दूसरों के सामने गिड़गिड़ाकर, दूसरों से सहानुभूति पाने का प्रयास नहीं करते, बल्कि स्वयं ही अपने दुख के बारे में सोच विचार करके उसका हल निकालते हैं। दूसरी बात, अपमान। आचार्य चाणक्य कहते हैं, हमें अपने जीवन में हुए अपमान को कभी किसी के साथ साझा नहीं करना चाहिए। जीवन में कई बार हमारे साथ ऐसी घटनाएं घट जाती है जब हमारा मजाक बनाया जाता है। अगर आपका भी जीवन में कभी अपमान हुआ है तो उसे हमेशा ही गुप्त रखें। अगर आप उस घटना के बारे में लोगों को बताएंगे तो वह आपका मजाक ही बनाएंगे। जीवन में बहुत ही कम लोग हमारी कदर करते हैं, इसलिए अपने जीवन में हुए अपमानकारक घटनाओं के बारे में कभी किसी को ना बताएं। तीसरी बात, घर परिवार की बातें। आचार्य चाणक्य कहते हैं, जब हम अपने घर की बातें लोगों को बताते हैं तो हमारे घर की छोटी से छोटी बात बाहर वालों को पता लग जाती है। इसकी वजह से लोग इस बात का फायदा लेकर आपके घर के सदस्यों के बीच में झगड़े लगाकर आपके परिवार को तोड़ने का प्रयास करते हैं। खासकर किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा अपने पत्नी के चरित्र के बारे में बातें सुननी नहीं चाहिए, क्योंकि पत्नी का सीधा संबंध पति के साथ होता है और पत्नी के अपमान का मतलब है कि पति का अपमान। ऐसे में घर के बड़े बुजुर्गों की मदद से अपनी घर की बातों का हल निकालना चाहिए। अगर पत्नी चरित्रहीन है तो उसका त्याग जल्दी ही कर देना चाहिए।
चौथी बात, अपनी आर्थिक स्थिति। जीवन में कई बार हमारी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होती है। कभी कभार ऐसा भी समय आता है जब हम धन दौलत से हाथ धो बैठते हैं। chanakya niti के अनुसार हमें ऐसे समय में अपने हालात कभी किसी को बताने नहीं चाहिए। अपने खोए हुए धन की अगर हम हर जगह चर्चा करेंगे तो लोग मजाक बनाने लग जाएंगे, मदद के लिए कोई आगे नहीं आएगा। चाणक्य कहते हैं, जब भी आप ऐसे हालत में होते हैं तब आप खुद को मजबूत बनाएं और परिस्थिति से निकलने के बारे में अधिक सोचना चाहिए। हर किसी के जीवन में दुख आता है, पर ऐसे समय में हमें सोच समझकर ही चीजों को करना चाहिए, ना कि हर व्यक्ति को इसके बारे में बताना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी वो चार बातें जो किसी भी बुद्धिमान पुरुष को हमेशा गुप्त रखनी चाहिए। चाणक्य की इस नीति पर आपकी राय कमेंट करके अवश्य बताना ना भूलें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।